समझ सकते हैं कि 13 दिसंबर को लड़का का सगाई होता है, 26 दिसंबर को लड़का जाता है पूजा पाठ करने के लिए, क्योंकि वो लड़का भक्ति भजन में काफ़ी मगन रहता था और लड़का अब तक घर पे आया नहीं। अभी हम Chhapra जिला के मिर्जापुर गांव में हैं, जो कि marhaura thana क्षेत्र पड़ता है। यहाँ एक लड़का पंकज कुमार जिनका नाम है, वो जाते हैं बनारस घूमने के लिए, दर्शन पूजा करने के लिए जाते हैं। 26 दिसंबर को घर से जाते हैं और आज अब तक घर पे नहीं आए हैं। पूरे परिवार वाले परेशान हैं, थाना में भी रिपोर्ट किए हैं लोग, एफआईआर दर्ज कराए हैं, लेकिन अब तक कोई सबूत अब तक कोई नहीं मिला है। आखिर क्या मैटर है, क्या नहीं है, कैसे निकले थे, किनके साथ निकले थे, उनके परिवार वालों से हम बात करेंगे और जानेंगे कि अब तक pankaj है कहाँ। क्या pankaj ही नाम है उनका?
पंकज कुमार नाम है।
आप उनके कौन है?
हम उनके चाचा लगेंगे।
अच्छा, पंकज कुमार घर से कब गए थे?
छब्बीस दिसंबर को निकले हैं, पाँच बजे Chhapra यहाँ से साढ़े चार बजे निकले थे।
हाँ।
और वहाँ कितना बजे ट्रेन था ये हमको पता नहीं है।
अच्छा।
लेकिन Chhapra के लिए निकले, बोल के घर से गए थे कि हम बनारस जा रहे हैं।
अच्छा।
और अभी तक आए नहीं है घर पे पूरा।
26 तारीख को जब घर से निकले थे तो क्या झगड़ा झंझट हुआ था या कैसे क्या गए थे?
नहीं, झगड़ा घर का फैमिली से किसी से नहीं हुआ था।
हाँ।
उनकी मम्मी से वो लड़का बोला था कि माँ लिट्टी बना दो।
हाँ।
लिट्टी और सब्जी बनाई थी माँ उनका।
अच्छा।
और लेके बोला कि हम यही लेके चल जाएंगे।
हाँ।
और Chhapra के लिए निकल गया।
अच्छा अच्छा।
उसी का नाम का लड़का था एक, उसका दोस्ते था, मेरे घर के बगले का है, उसका भी पंकजे नाम है।
अच्छा अच्छा।
तो उसको छोड़कर वो आ गया बाइक से।
अच्छा, वो लड़का गया था छोड़ने के लिए?
जी, उसको छोड़ने गया था और वो आ भी गया।
हाँ।
अब वहाँ बनारस पहुँचा सत्ताईस को, घर वाले को भी सत्ताईस को बताया कि हम बनारस हैं।
अच्छा अच्छा।
आ, रात को भी मतलब सत्ताईस पूरी रात वहाँ पे बताया कि हम बनारसे में हैं।
ठीक।
अट्ठाईस को भी सुबह बात हुई थी भाई से उसका, तो बोला कि हाँ हम आ जाएंगे।
हाँ। हाँ।
उसके बाद वहाँ से निकला है शाम को बनारस कैंट से।
ठीक।
उसके बाद हम लोग से उससे बात नहीं हुई है।
अच्छा।
और उसके बाद हम लोग थाना में एफ आई आर किए हैं।
हम्म।
किए उस प्रशासन बोल रही है कि हम लोग काम पे लगे हैं और प्रशासन भी अपने हिसाब से मदद कर रही है, जो कि marhaura thana पड़ेगा हम लोग का थाना।
प्रशासन क्या बोल रही है? हाँ। मदद कर रही है। बिल्कुल।
और सी डी आर भी निकाली है थाना।
हाँ।
अपने हिसाब से उसका जो भी लोकेशन है पता लग रहा है, तो हम लोग को भी सूचना मिल रही है।
हाँ। क्या पता लगा है अब तक?
अभी तक तो यही पता लगा है कि उनतीस दिसंबर को हम लोग पटना लोकेशन जब ट्रैप हुआ था और उसका आईपीपी पोस्ट बैंक का जो पेमेंट था किया था, उसी आधार पर पुलिस हमको बोली थी कि चलो यहाँ पे चेक किया जाए।
हाँ। हाँ। बताइए। ठीक।
प्रशासन जो बोली, हम प्रशासन के साथ भी गए थे पटना।
अच्छा, प्रशासन आपके साथ गई थी?
जी गई थी।
हाँ।
और वहाँ पे चेक उक हुआ, जो मेडिकल से ख़रीदा था दवा, उस मेडिकल के पास भी गए।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो वहाँ का सीसीटीवी कैमरा मेडिकल के पास तो था नहीं, आगे वाला दुकान में था।
हम्म,
तो वहाँ पे देखा गया है उसको, उनतीस तारीख को देखा गया है एक बज के कुछ मिनट पे लड़का देखा गया है कि आ रहा है उधर से।
हाँ। लड़का था वही। ठीक।
और उसके बाद हम नहीं बता सकते हैं ना, अब तक लोकेशन नहीं मिल रहा है।
उसके बाद से अब तक लोकेशन नहीं मिल रहा है। समझ सकते हैं कि 26 दिसंबर को लड़का घर से निकलता है बनारस के लिए, मम्मी से बोलता है कि मम्मी लिट्टी बना दीजिए, हम जा रहे हैं बनारस। और आज 22 जनवरी हो गया। अच्छा, क्या लगता है लड़का का उम्र कितना साल था?
उसका बाईस तेईस साल उम्र है।
अच्छा, किसी से गांव मोहल्ले में झगड़ा झंझट वो लड़का से था क्या?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है उसके साथ, कोई झगड़ा वगैरह नहीं है।
हाँ। परिवार में किसी से दुविधा?
नहीं, कोई दुविधा नहीं है।
हाँ।
हम मेरे से भी ज़्यादा फ्रेंकली रहता था और थोड़ा सा ज़्यादा क्या बोलते हैं कि पूजा पाठ में ध्यान रखता था और घर से बोल के तो पूजे पाठ गया है।
हाँ। अच्छा अच्छा। ठीक।
उसके बाद से तो हम लोग बता नहीं सकते हैं क्योंकि अभी तक कोई सबूते नहीं मिल पाया है कि लड़का है कहाँ।
ऐसा नहीं है ना कि देखिए आप भी समझदार हैं और आज का जो जनरेशन चल रहा है, ऐसा भी हो सकता है कि वो लड़का किसी लड़की को लेकर भाग गया होगा।
ऐसा तो उसके अंदर नहीं था, लेकिन अब बता नहीं सकते हैं ना, अभी शादी तो नहीं हुआ था, लेकिन उसका सगाई हुआ था।
हाँ। शादी नहीं हुआ था ना अभी? सगाई हुआ था।
हाँ, तेरह दिसंबर को हुआ था सगाई।
हाँ हाँ
और दिन उन लग रहा था कि धराएगा खरमास बाद, लेकिन वो तो छब्बीस दिसंबर को निकल गया घर से पूजा के बहाने कि हम जा रहे हैं पूजा करने, हम आ जाएंगे।
हाँ। हम्म, हम्म। समझ सकते हैं कि 13 दिसंबर को लड़का का सगाई होता है, 26 दिसंबर को लड़का जाता है पूजा पाठ करने के लिए, क्योंकि वो लड़का भक्ति भजन में काफी मगन रहता था और लड़का अब तक घर पे आया नहीं। पूरे परिवार में सन्नाटा मच गया है। एक नहीं होता है किसी परिवार में कुछ हो जाता है तो पूरे परिवार लगता है कि एकदम शांत हो गया है और परिवार में मातम छा गया है। अच्छा सर, प्रशासन आपके साथ गई थी पटना, पटना में गई, सीसीटीवी का आप लोग फुटेज देखे, 29 दिसंबर का फुटेज था।
हम्म, जी।
उसके बाद से आप लोग कभी प्रयास किए कि लड़का का फोन पे फोन किए, लड़का का नंबर पे फोन लगा?
उसके बाद हम लोग तो कोशिश कर रहे हैं उसके मोबाइल पे कांटेक्ट करने के लिए, लेकिन उसका मोबाइल ही स्विच बता रहा था, कहाँ से होगा।
हाँ।
प्रशासन बोल रही कि हम लगे हैं।
हाँ। ऐसा नहीं है ना कि आप लोग शादी इधर करवा रहे होंगे, उसके अच्छे तरीके से शादी करवा रहे होंगे और किसी लड़की के साथ में वो भाग गया होगा?
ऐसा कुछ मैटर नहीं है, क्योंकि उसका माँ और हम लोग भी देखते हैं उसका, उसके अंदर कोई ऐसा बातें नहीं था, क्योंकि आप गांव के भी कुछ ही किसी बच्चे से भी पूछ सकते हैं, अगल बगल जितना भी गांव मिर्जापुर बड़ा पंचायत है एक तो यहाँ के बड़े बड़े बुजुर्ग से भी पूछिए उनसे, उस लड़के के बारे में वो बताएगा कि लड़का कैसे।
हाँ। बिल्कुल। हाँ। हाँ। लड़का क्या करते थे?
लड़का के राशन दुकान था, सामने दुकान घर के सामने ही है, वहाँ पे बैठता था, अपना काम धाम करता था अपना।
हाँ। अच्छा।
बाबूजी उनका जाते थे मार्केटिंग करने, सामान वामान ला के देते थे तो बेचता था।
देख सकते हैं कि यही फोटो है, इनका उम्र बाईस साल है, नाम पंकज कुमार है और यही लड़का है, आप लोग देख सकते हैं। ये लड़का अगर आपको कहीं भी दिखे तो इस लड़के को मेरे नंबर पे दिए गए नंबर पे आप लोग संपर्क कर सकते हैं। अगर वहाँ अगर फ़ोन नहीं लगे तो मेरे नंबर पे आप लोग फ़ोन करके बता सकते हैं कि पंकज कुमार यहाँ पे हैं। और एक और चीज़ है, परिवार वालों से नहीं, हम बता रहे हैं आपको, अगर लड़का आपको कहीं भी दिखे, जो व्यक्ति बताएंगे उसको हम इनाम देने के लिए हम इनाम देंगे। परिवार वाला को तो बात ही छोड़िए, लेकिन हम उनको इनाम देंगे अपने तरफ से, क्योंकि देखिए लड़का का उम्र बाईस साल था, लड़का का सगाई भी हो गया था, परिवार में काफ़ी दुखी का माहौल छाया हुआ है और चाचा भी इधर दुखी हैं, भाई भी दुखी है, मम्मी उधर रो रही है। और देखिए एक लड़का जब सवा सियान होता है तो पूरे परिवार में खुशी का माहौल आता है कि हाँ मेरा लड़का सियान हुआ, शादी होगा। लेकिन अब शादी के पहले ही लड़का के साथ ऐसा हो गया, जिस तरह से परिवार लग रहा है, दिख रहा है, मुझे नहीं लग रहा है कि वो लड़का किसी लड़की को लेकर भागा होगा। बाकी प्रशासन से क्या बोलिएगा आप?
हम तो प्रशासन से यही आग्रह करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी मदद हो और उस लड़का को खोजने में मेरी प्रशासन मदद करे। अब तो उन्हीं लोग का सहारा है।
बिल्कुल।
बस यही कहेंगे। अंत तक हम यही कहेंगे कि जिस भाई और जितने भी अपने मिर्ज़ापुर पंचायत के, चाहे पटना वासी हो चाहे बिहार वासी हो, अगर संपर्क में लड़का आ रहा है तो मिल जाए तो उसे आकर्षित इनाम दिया जाएगा।
हाँ। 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 जो व्यक्ति खोज कर लाएंगे उसको आप लोग आकर्षित इनाम दीजिएगा।
जी बिल्कुल। और ये ये नहीं कहेंगे हम कितना देंगे, लेकिन खुशी का माहौल आएगा जो व्यक्ति ला के हमको उसको देगा।
बिल्कुल।
और जो हमारे घर पे अगर पहुंचा दे उसे उचित और अच्छा आकर्षित इनाम भी दिया जाएगा उसको।
बिल्कुल। समझ सकते हैं कि परिवार में कितना अभी दुख का माहौल है। परिवार काफ़ी दुखी है और परिवार का एक ही बस सपना है, सपना का घर का लड़का है। और घर का लड़का जब गुम होता है ना तो पूरे परिवार में एक मातम छा जाता है। और लड़का बाईस साल का था। तो प्लीज़ जितने लोग देख रहे हैं वीडियो को शेयर कीजिए, एक ज़रूर कमेंट कीजिए अगर एक लड़का अगर कहीं दिखता है तो। और एक और चीज़ कहेंगे कि प्रशासन साहब थोड़ा सा इनको हेल्प कीजिए, क्योंकि हाँ इन्होंने बताया कि हाँ प्रशासन मुझे हेल्प कर रही है, मुझे भी विश्वास है कि marhaura thana इनको हेल्प कर रही है। और क्योंकि पटना जाकर साथ में जाना और सब कुछ दिखना बहुत बड़ी बात होता है। तो बस प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है और एसपी साहब आपसे भी रिक्वेस्ट है कि इस लड़के को खोजने में इनकी मदद करें। बाकी जितने लोग वीडियो देख रहे थे वीडियो को शेयर कीजिए और लड़का को खोजने में हेल्प कीजिए।